नमस्कार साथियों, आज के पारिभाषिक शब्दावली क्रम के वीडियो में Simon Commission के बारे में बात करेंगे बात करेंगे Simon Commission से संबंधित विभिन्न पक्ष विभिन्न पक्ष वर्ष 1919 में भारत में संवैधानिक सुधार करने के उद्देश्य से भारत शासन अधिनियम 1919 पारित किया गया था। इसमें एक प्रावधान यह भी था कि इस अधिनियम के पारित होने के 10 वर्षों के बाद एक संवैधानिक आयोग का गठन किया जाएगा, जो भारत में इस बात की जांच करेगा कि यह अधिनियम किस हद तक सफल हो पाया है तथा भारत में उत्तरदायी शासन स्थापित करने का अभी सही वक्त है अथवा नहीं। इसी प्रावधान का पालन करते हुए वर्ष 1927 में Simon Commission का गठन किया गया। उस दौरान ब्रिटेन में कंजर्वेटिव पार्टी की सरकार थी और बाल्डविन ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। लेकिन बाल्डविन को यह आशंका थी कि वर्ष 1928 में होने वाले आगामी चुनावों में लेबर पार्टी चुनाव जीत सकती है। ऐसे में उन्होंने जल्दबाजी दिखाते हुए तय समय से दो वर्ष पूर्व ही Simon Commission नामक संवैधानिक आयोग का गठन कर दिया था। इस कमीशन का भारतीयों द्वारा तीखा विरोध किया गया था। Simon Commission का गठन भारत के राज्य सचिव लॉर्ड बर्किनहेड ने 8 नवंबर 1927 को सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में एक संवैधानिक आयोग का गठन किया था। इस आयोग में कुल सात सदस्य थे और ये सभी सातों सदस्य अंग्रेज थे। Simon Commission के सभी सातों सदस्यों का नाम इस प्रकार है: sir John Simon, Clement Attlee, George Lane Fox, Donald Howard, Edward Cadogan, Vernon Hartshorne, Harry Levy Lawson. इस आयोग के सदस्य क्लीमेंट एटली आगे चलकर ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बनते हैं। ये ब्रिटेन की लेबर पार्टी से संबंधित थे, जबकि सर जॉन साइमन ब्रिटेन की उदारवादी पार्टी से संबंधित थे। भारतीयों को Simon Commission से बाहर रखने का निर्णय लॉर्ड इरविन के सुझावों के आधार पर लिया गया था। Simon Commission के गठन पर भारतीयों की प्रतिक्रिया इसके सभी सदस्य अंग्रेज होने के कारण कांग्रेस ने इसे श्वेत कमीशन कहकर इसका विरोध किया था। इलाहाबाद में कांग्रेस ने 11 दिसंबर 1927 को एक सर्वदलीय सम्मेलन बुलाया था, जिसमें Simon Commission के बहिष्कार का निर्णय लिया गया था। कांग्रेस के अलावा liberal federation, Muslim league, Hindu Mahasabha, Kisan Mazdoor party, FICCI इत्यादि ने भी Simon Commission का बहिष्कार किया था। लिबरेशन फेडरेशन का गठन तेज बहादुर सप्रू के द्वारा किया गया था। मद्रास की जस्टिस पार्टी, पंजाब की यूनियन पार्टी, भीमराव अंबेडकर के नेतृत्व में कुछ हरिजन संगठनों ने, ऑल इंडिया अछूत फेडरेशन ने और मोहम्मद शफी के नेतृत्व में मुस्लिम लीग के एक गुट ने Simon Commission के गठन का समर्थन किया था। लखनऊ के कुछ तालुकेदारों ने आयोग के सदस्यों का समर्थन किया था। इसके अलावा सेंट्रल सिख संघ ने भी Simon Commission का विरोध नहीं किया था। Simon Commission का भारत आगमन। Simon Commission 3 फरवरी 1928 को भारत में बंबई पहुंचा था।
उसके बंबई पहुँचने पर लोगों द्वारा उसे काले झंडे दिखाए गए थे और साइमन वापस जाओ के नारे लगाए गए थे। इसके अलावा बंबई ने हड़ताल भी आयोजित की गई थी। लखनऊ में Simon Commission का विरोध करते हुए जवाहरलाल नेहरू और गोविंद बल्लभ पंत को पुलिस की लाठियाँ खानी पड़ी थी। इसके अलावा लखनऊ में खलीकुज्जमा ने भी Simon Commission का विरोध किया था। मद्रास में Simon Commission का विरोध ती प्रकाशम के नेतृत्व में किया गया था। पंजाब में Simon Commission का विरोध लाला लाजपत राय कर रहे थे। लाला लाजपत राय को शेरे पंजाब भी कहा जाता था। लाहौर में लाला लाजपत राय द्वारा 31 अक्टूबर 1928 को Simon Commission का विरोध किया जा रहा था और इस दौरान उन पर पुलिस ने लाठियों से वार किया था। इस दौरान सिर पर चोट लगने के कारण वे घायल हो गए और कुछ दिन बाद उनकी मृत्यु हो गई थी। लाहौर के पुलिस अधीक्षक स्कॉट ने लाला लाजपत राय पर लाठियाँ बरसाई थी। अपने घायल अवस्था में मृत्यु से पूर्व लाला लाजपत राय ने कहा था कि मेरे ऊपर जिस लाठी से प्रहार किए गए हैं, वही लाठी एक दिन ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत में आखिरी कील साबित होगी। लाला लाजपत राय की मृत्यु पर मोतीलाल नेहरू ने श्रद्धांजलि देते हुए उन्हें प्रिंस अमंग पीस मेकर्स कहकर पुकारा था। जबकि मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था कि इस क्षण लाला लाजपत राय की मृत्यु भारत के लिए एक बहुत बड़ा दुर्भाग्य है। महात्मा गांधी ने भी लाला लाजपत राय की मृत्यु पर खेद प्रकट करते हुए कहा था कि लाला जी की मृत्यु ने एक बहुत बड़ा शून्य उत्पन्न कर दिया है, जिसे भरना अत्यंत कठिन है। वे एक देशभक्त की तरह मरे हैं और मैं अभी भी नहीं मानता हूँ कि उनकी मृत्यु हो चुकी है, वे अभी भी जिंदा है। इसके अलावा महात्मा गांधी ने लाला लाजपत राय की मृत्यु पर यह भी कहा था कि भारतीय सौरमंडल का एक सितारा डूब गया है। लाला लाजपत राय की मृत्यु पर शोक प्रकट करते हुए Simon Commission के अध्यक्ष जॉन साइमन ने खुद कहा था कि एक उत्साही सामाजिक कार्यकर्ता और एक मुख्य राजनीतिक कार्यकर्ता का अवसान हो गया है। Simon Commission द्वारा सौंपी गई रिपोर्ट Simon Commission ने कुल दो बार भारत का दौरा किया था। पहली बार वह फरवरी मार्च 1928 में भारत आया था, जबकि दूसरी बार वह अक्टूबर 1928 में भारत आया था। Simon Commission ने मई 1930 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी और यह रिपोर्ट 27 मई 1930 को ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रकाशित की गई थी। Simon Commission ने अपनी रिपोर्ट में यह कहा था कि भारत में उच्च न्यायालय को भारत सरकार के अधीन रखा जाना चाहिए। इसके अलावा प्रांतों में उत्तरदायी शासन लागू करने की प्रक्रिया आरंभ करनी चाहिए। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया था कि वर्मा को भारत से अलग कर देना चाहिए तथा सिंध और उड़ीसा को नए प्रांतों के रूप में स्थापित किया जाना चाहिए। इसके अलावा Simon Commission ने इस बात की भी सिफारिश अपनी रिपोर्ट में की थी कि भारत परिषद को अभी बनाए रखा जाना चाहिए, लेकिन उसके अधिकारों में कमी की जानी चाहिए।
इसी रिपोर्ट पर विचार विमर्श करने के लिए तथा भारत की संवैधानिक समस्या का समाधान निकालने के लिए ही लंदन में तीन गोलमेज सम्मेलनों का आयोजन किया गया था। लेकिन कांग्रेस में सिर्फ़ दूसरे गोलमेज सम्मेलन में ही भाग लिया था। इस प्रकार Simon Commission का गठन और उसके द्वारा सौंपी गई रिपोर्ट भारत की समस्या का समाधान नहीं कर सकी, बल्कि इसने भारत की संवैधानिक समस्या को और अधिक उलझा दिया तथा इसी घटना के कारण भारत को लाला लाजपत राय जैसा अपना एक कर्मठ व राष्ट्रवादी नेता भी खोना पड़ा। Simon Commission का गठन भी अंग्रेज़ों की औपनिवेशिक चाल का ही एक हिस्सा था। आज की यह मुख्य चर्चा कैसी लगी आप सबको कमेंट करके ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।